नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हफ्ते की बात के इस एपिसोड में हम चर्चा करेंगे कि किस प्रकार हिंसक भीड़ ने सड़कों पर कब्जा कर लिया है और लगातार Mob Lynching की घटनाएं हमें सुनने को मिल रही हैं। ताजुब की बात यह है कि सरकार के कई मंत्री, BJP के कई नेता इसको बढ़ावा भी दे रहे हैं। इस पर चर्चा करने के लिए एक बार फिर उर्मिलेश हमारे साथ मौजूद हैं। उर्मिलेश, NewsClick में एक बार फिर से आपका स्वागत है। Mob Lynching की घटनाएं रोज़ हो रही हैं आजकल इंडिया में, और भाजपा के लिए शायद यही एक नया देश है जहाँ पे जो माइनॉरिटी है, जो दलित हैं, पिछड़े वर्ग के लोग हैं, वो एक हिंसा के भाव में रहे। पर ऐसा नहीं है कि Mob Lynching पहले नहीं हुआ करती थी। कांग्रेस के ज़माने में भी एक दौर था जब Mob Lynching हुआ करती थी। इतने विभत्स रूप से नहीं थी, इतने फ्रीक्वेंट तरीके से नहीं हो रही थी, पर हो रही थी। आज के समय में जो हो रहा है वो उस समय से अलग कैसे है?
हाँ, ये महत्वपूर्ण सवाल है, क्योंकि ये बात सही है कि Mob Lynching पहले भी हो रही थी और अपने देश में Mob Lynching बिल्कुल 2004 या 5 से, सॉरी 2014 या 15 से नहीं शुरू हुई है, ये बात सही है, यहाँ तक मैं सहमत हूँ। लेकिन Mob Lynching जो पहले हो रही थी, हमने देखा है कि रिपोर्टर के तौर पे मैंने एक दो ऐसी वारदातों को कवर करने की कोशिश की, बाद के दिनों में फॉलोअप किया, बल्कि घटनास्थल पर बहुत दिनों बाद पहुंचा। तो उसमें क्या होता था कि अंधविश्वास में कई झारखंड, उस समय झारखंड बिहार का पार्ट था और मैं बिहार में पोस्टेड था, मैं कई ऐसे इलाकों में गया जहां बताया लोगों ने कि यहाँ डाइन यस, लोगों ने मारा, किसी को छोड़ दिया, किसी को ख़त्म किया, ऐसा भी हुआ है।
डायन प्रथा के नाम पे।
लेकिन वो अंधविश्वास में होता था, वो नादानी अज्ञानता में होता था। इस वक्त जो हो रहा है इस दौर में, आ, वो ज्ञान के साथ हो रहा है, ज्ञान विद इन द कोर्ट, उनकी जानकारी में हो रहा है, उनके अंधविश्वास में नहीं, उनके विश्वास में हो रहा है। विश्वास भी मैं विद इन द कोर्ट कह रहा हूं ताकि इस शब्द की गरिमा कलंकित जो करने वाले लोग हैं उनसे आइडेंटिफाई किया जा सके, इस शब्दों को वो अपने कब्जे में न ले सकें। तो हमारा ये कहना है कि ये जो लोग कर रहे हैं, ये ये जानबूझकर कर रहे हैं, ये इनको ये लग रहा है कि ऐसा करके वो अपने राष्ट्र को महान बना रहे हैं, ऐसा करके वो हिंदू राष्ट्र की स्थापना कर रहे हैं। आई मीन ये जो चीज़ है, मुझे लगता है यही डिफ्रेंशिएट करती है पहले की मूर्खतापूर्ण और अज्ञानता अंधविश्वास में की जाने वाली मारपीट या हिंसा से आज की हिंसा को। एक तो ये। दूसरी बात कि पहले आपने देखा होगा कि स्टेट जो मशीनरी है, राज्य के जितने अंग हैं उनकी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट आमतौर पे Mob Lynching में या इस तरह की घटनाओं में नहीं होती थी। जैसे ही पता चलता था कि किसी औरत की डाइन कहकर हत्या की गई है या उसको मारा गया है, उसको गांव के बाहर कर दिया गया है, तो कलेक्टर के आदेश पर, एसपी के आदेश पर प्रशासन पहुंचता था और कोई न कोई कार्रवाई करता था। आज स्थिति यह है कि मंत्री, संतरी, बड़े के बड़े नेता, जो परिवार के मुखिया लोग हैं, इस परिवार में कई मुखिया हैं, वो लोग भी इसके पक्ष में दलीलें दे रहे हैं। तो ये आश्चर्यजनक है और ये भारत के इतिहास में मैं समझता हूँ कि इतना खतरनाक मंजर, ऐसा दौर शायद ही कभी देखा गया हो।
हमारे सामने दो बड़े एग्जाम्पल्स हैं। एक है झारखंड का, जहाँ जयंत सिन्हा जाते हैं और लिंचिंग के एक्यूज को माला पहना के उनका स्वागत करते हैं जब उन्हें बेल मिलती है। और दूसरा एग्जाम्पल है हाल ही में हुए अलवर में घटना जो हुई है उसका, कि किस तरीके से रिपोर्ट्स में आया है कि पुलिस वाले एक विक्टिम को साथ में लेके जा रहे हैं और बीच में रुक रहे हैं चाय पीने के लिए। तो एक तरीके से कि पुलिस भी चाह रही थी कि ये ऐसा हो जाए, उनके लिए गाय को गौशाला पहुंचाना ज़्यादा ज़रूरी था, इससे और इंसान की जान की कोई कीमत नहीं थी।
बिल्कुल, और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि इसमें स्टेट मशीनरी का इन्वॉल्वमेंट है। कहीं ना कहीं जिस तरह से पिछले साढ़े चार सालों में, चार सालों में स्टेट के डिफरेंट जो घटक हैं, जो स्टेट मशीनरी के अंग हैं, उनको भी कम्युनलाइज करने और उनको भारत की जो हमारी जो हमारा जो संविधान है उससे इतर, उससे अलग एक, एक मूल्य से जोड़ने की कोशिश की गई है। और उसका ये परिणाम है कि हम उन राज्यों में देखें जहां लंबे समय से संघ परिवार के से प्रभावित सरकारें हैं, वहां पर पुलिस मशीनरी और प्रशासन में भी इस तरह की चीज़ों का प्रकोप हुआ है। और यही कारण है कि आप देखेंगे, जैसे एक संघ परिवार के नेता ने कहा, बड़े नेता हैं, उन्होंने कहा कि लोग जो हैं बीफ खाना छोड़ दें तो लिंचिंग बंद हो जाएगी। लेकिन भाई बीफ खाने वाले जो स्टेट हैं देश में, वहाँ कई जगह BJP की सरकारें हैं, लेकिन वहाँ पर वो बीफ तो नहीं बंद करा सकते, लेकिन वहाँ तो लिंचिंग नहीं होती। लिंचिंग कहाँ हो रही है? राजस्थान हो रही है, हरियाणा हो रही है, इस तरह के इलाकों में हो रही है जहाँ लोग बीफ नहीं खाते, जहाँ ऑलरेडी बैन है। तो मुझे जैसे पहली जो लिंचिंग कहाँ हुई? दादरी में हुई, और दादरी आप जानते हैं उत्तर प्रदेश में है, और उत्तर प्रदेश में बीफ पर बैन है।
दादरी में।
तो ये अच्छा, स्लॉटर हाउसेज जो हैं वो कौन लोग चलाते हैं? वो कोई गरीब मुसलमान बेचारा नहीं चलाता, वो, वो और न गरीब हिंदू चलाता है, वो बहुत अमीर लोग चलाते हैं और जो बहुत मोटी रकम देते हैं उस पार्टी को जो इस वक्त शासन में है। ऐसे अनेक उदाहरण मैं दे सकता हूं आपको, और बहुत सारे इस पर खबरें भी आई हैं। तो हमारा ये कहना है कि जयंत सिन्हा और दूसरे लोग, अब देखिए जयंत सिन्हा विदेश में पढ़े हैं, किसी बड़े स्वनामधन्य विश्वविद्यालय के वो, वो स्कॉलर हैं, और वहाँ माने उस यूनिवर्सिटी को भी एक तरह से बदनाम कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने माला पहनाई, मिठाई खिलाई, किसको खिलाई?
हार्वर्ड यूनिवर्सिटी।
संदेहास्पद आदमी को नहीं, जो संदिग्ध कन्विक्ट है, he is a convict. And दूसरी तरफ इतने ज्ञानी व्यक्ति ये कर रहे हैं और दूसरी तरफ अज्ञानी लोग भी, अज्ञानी लोगों में ऐसे ऐसे लोग हैं जो ये कहते हैं, जो गालियां देते हैं विपक्ष के लोगों को, मीडिया को गालियां देते हैं, तो उनकी बात हम समझ सकते हैं कि एक तरफ बिल्कुल अनपढ़ लोग जो हैं इस पार्टी में और दूसरी तरफ पढ़े लिखे लोग, दोनों का लेवल एक हो गया है, खासकर इस तरह की चीज़ों को लेकर जिससे हमारे पूरे समाज को ब्रूटलाइज किया जा रहा है और एक खास ढंग का समाज बनाने की साजिश रची जा रही है।
सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरी जो इस पूरे माहौल का संज्ञान लेते हुए सरकार से कहा कि आप बिल लेके आइए इस पे, पर एक तरफ भाजपा के मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश में आदित्यनाथ कहते हैं कि ये अननेसेसरी अटेंशन दिया जा रहा है Mob Lynching के केसेस में, तूल दिया जा रहा है, और दूसरी तरफ RSS के बड़े नेता जैसे आपने कहा इंद्रेश कुमार की कहते हैं कि बीफ ना खाओ तो Mob Lynching नहीं होगी।
तूल दिया जा रहा है।
तो ये एक मानसिकता की प्रॉब्लम है, ये RSS जो मानसिकता लोगों में भरने की कोशिश कर रहा है उसकी प्रॉब्लम है। क्या कोई किसी भी तरीके का लॉ ऐसे इंसिडेंट्स को रोकने में कामयाब होगा?
देखिए, इस बारे में समाजशास्त्री लोग अलग-अलग सोचते हैं, लेकिन मेरा जो निजी अनुभव है एक नागरिक के रूप में, एक जर्नलिस्ट के रूप में, कि इस तरह की चीज़ों के लिए माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, ठीक है, हम आदर करते हैं। हालांकि सरकार के गृह मंत्री ने तत्काल कहा, गृह राज्य मंत्री ने कि कोई ज़रूरत नहीं है कानून की, और गृह मंत्री ने फिर राजनाथ सिंह जी जो उनके सीनियर मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी कहा कि कानून की हम ज़रूरत नहीं समझते, लेकिन बाद में जब प्रेशर पड़ने लगा तो उन्होंने कहा कानून बनाने के लिए हम विचार कर सकते हैं। लेकिन एक नागरिक और एक जर्नलिस्ट के तौर पे मैं समझता हूं कि इस तरह के जो इश्यूज़ हैं, इस तरह का जो ब्रूटलाइजेशन है, इस तरह से जो सत्ता का एक तरह से राजसत्ता को जिस तरह से निरंकुश बनाया जा रहा है, वो कोई कानून से इससे नहीं निपटा जा सकता। एक पीपल्स मूवमेंट, मास मोबिलाइजेशन, लोगों की चेतना को बदल कर ही लोगों के अंदर ऐसे अमानवीय और समाज विरोधी जो मूल्य हैं सत्ता के, सरकार के, मैं तो कह रहा हूं कि ये सरकार सत, ये समाज विरोधी हो गई है। मैं तो कह रहा हूं कि ये सरकार में बैठे हुए लोग राष्ट्रद्रोही सचमुच ये हैं जो अपने राष्ट्र को, अपने संविधान को ख़त्म करना चाहते हैं। तो ये दूसरों को राष्ट्रद्रोही कहते हैं, लेकिन सचमुच अगर कोई राष्ट्र के प्रति द्रोह कर रहा है, क्योंकि ये राष्ट्र हमें बहुत मुश्किलों से मिला है, इस राष्ट्र राज्य का विकास जिस तरह से आज़ादी के बाद भारत में हुआ है और इसको विस्तार पाना है, इसमें बहुत सारी चीज़ें विकसित और इसको अभी अभी संवारनी है, उस पूरी यात्रा को इस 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 साढ़े चार साल पाँच साल के इस दखल ने एक तरह से रोक दिया है। तो मुझे लगता है कि इसके लिए ज़रूरत इस बात की है कि सिर्फ कानूनी प्रावधानों से ये बात नहीं बनेगी, इसके लिए जनता, समाज सबको खड़ा होना होगा और ख़ास तौर पे जो इंटेलिजेंसिया अपने देश का है और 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 जो शासन में लोग हैं, एग्जीक्यूटिव खासकर कार्यपालिका जो है, अफसरशाही जो है, मुझे लगता है उसको भी सुप्रीम कोर्ट की जो पहल है उसको, उसकी भावना को समझना चाहिए और कदम उठाना चाहिए ताकि वो किसी कीमत पर जो चंद सिरफिरे लोग हैं जो राजनीति में हावी हैं, उनके दखल को काउंटर कर सकें, न्यूट्रलाइज कर सकें और रोक सकें।
सवाल यही उठता है उर्मिलेश जी, जैसे आपने कहा कि क्या ये सिर्फ चंद सिरफिरे लोग हैं या एक बड़ी मानसिकता है संघ की? क्योंकि अगर हम इस पूरे Mob Lynching के इंसिडेंट्स को देखें तो एक ये चाइल्ड लिफ्टर्स के नाम पे नया इंसिडेंट स्टार्ट हुआ है, डायन प्रथा की आपने बात की, पर बीफ के नाम पे जो इंसिडेंट्स हो रहे हैं उससे जो सबसे ज़्यादा प्रताड़ित वर्ग है या तो वो दलित है या वो मुसलमान है। तो एक तरीके से इन दो मार्जिनलाइज वर्गों के ऊपर और ज़्यादा अटैक है ये, और यही संघ की लगातार कोशिश रही है।
बिल्कुल आपने सही कहा। और सच पूछिए तो तथाकथित हिंदू राष्ट्र के निर्माण के लिए ये जितने हथकंडे अपना रहे हैं संघ परिवार के लोग या शासन से जो पेट्रोनाइज किया जा रहा है उनको, ये सारे के सारे जो भारतीय समाज के दलित, सबाल्टर्न और बहुजन जिसे कहा जाता है, उनके इंटरेस्ट को ये हैम्पर करने वाली चीज़ है। जैसे हमने अनेक दंगे देखे हैं, अनेक दंगों को मैंने एक रिपोर्टर के तौर पे कवर किया है और मैंने देखा कि दंगे आम तौर पे वहाँ होते हैं जहाँ सबाल्टर्न या जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है, जो गरीब तबका है, उनसे कोई रोजगार छीनना होता है। अनेक ऐसे उदाहरण हैं, कई जगह दूसरे कारणों से भी हुए हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ यही कारण है, लेकिन आपका ये कहना बिल्कुल सही है कि इस वक्त जो Mob Lynching हो रही है, इस वक्त जो, अब जैसे उदाहरण के तौर पे राजस्थान, राजस्थान में और हरियाणा दोनों को लें, हरियाणा के जिस गांव का वो लड़का रहने वाला था जिसका नाम अकबर है, जिसका आधार कार्ड में नाम रकबर हो गया, तो लेकिन ओरिजिनली अकबर नाम है, अकबर को जिस तरह से ख़त्म किया गया, उसको मार डाला गया, उसमें पता ये चलता है कि वो लोग इसलिए गाय और भैंस का व्यापार करते हैं या पालते हैं या दूध उसका निकाल कर बेचते हैं क्योंकि उनके लिए सुदूर के गांव में वो बसे हुए हैं मेवात के, और उनको ये सबसे ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाने वाला बिजनेस है। उनका ये कहना है कि भैंस के मुकाबले गाय हमें ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि गाय एक तो कम खाना खाने के लिए, चारे के लिए बहुत ज़्यादा कष्ट नहीं करना पड़ता है, दूसरा कम दाम में भी मिल जाती है भैंस के मुकाबले। तो लोग भैंस के मुकाबले गाय वहाँ ज़्यादा पालते हैं। और ये सारे जो लड़के हैं, ये सारे जो यंग लोग हैं मुस्लिम समाज के, ये दरअसल दूध का व्यापार करते थे। उनके हाथ से व्यापार छीनना, वो कैसे दूध बेच रहे हैं, वो हिंदू और मुसलमान एक दूसरे से कैसे मिल रहे हैं, उनका लाया हुआ दूध हिंदू परिवार क्यों पी रहा है। आई I mean mean, एक तरह की, एक तरह का रिश्ता बन रहा है दोनों समुदायों में, दोनों के बीच में एक गहरा ताल्लुक बन रहा है। इसको तोड़ने के लिए, उनके आर्थिक जो कारोबार है उसको हैम्पर करने के लिए ये एक बुरी तरह साजिश है। और कई जगह तो इसलिए भी दंगे कराए जाते हैं या लिंचिंग की जाती है कि उनके हाथ में इससे भी ज़्यादा बड़े-बड़े बिजनेस हैं, ज़्यादा व्यापार हैं। जैसे आप देखें कि महाराष्ट्र में कई जगह दंगे जो होते थे एक ज़माने में, आजकल थोड़ा कम हैं।
कि कैसे उनके हाथ से हथकरघा उद्योग खत्म कर दिया जाए, कॉटन इंडस्ट्री में अगर वो हैं तो उसको बर्बाद कर दिया जाए। तो ये एक एग्जैक्टली, वहाँ भी गुजरात में भी बिल्कुल सही कह रहे हैं।
गुजरात का दंगा एक और बड़ा एग्जाम्पल है।
तो मुझे लगता है कि इस पर भी गौर करने की ज़रूरत है और इसका एक बड़ा कारण शायद हम इसलिए काउंटर समाज नहीं कर पा रहा है ठीक से इनको, क्योंकि सबाल्टर्न सेक्शंस में बहुत सारी जो सेकुलर डेमोक्रेटिक पार्टीज हैं उनका दखल, उनकी पहुंच, उनका जो काम है अभी बहुत सीमित है। और ये लोग संघ परिवार के जो लोग हैं अपने तमाम जो खुराफाती संगठन हैं उसके जरिए ये गांव-गांव घुस गए हैं। मुझे लगता है इसका सबसे बड़ा जवाब यही है कि सेकुलर डेमोक्रेटिक जो भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें यकीन करने वाली, उसको और समृद्ध करने का सपना देखने वाली पार्टियां और दल जनता के बीच ज़्यादा से ज़्यादा जाएं, तभी चीज़ों को बदला जा सकता है, ये मुझे लगता है।
उर्मिलेश जी, आखिरी सवाल होगा कि अगर जनता के मुद्दों को देखा जाए तो भाजपा सरकार बिल्कुल बैकफुट पर है, जॉब्स नहीं है, इन्फ्लेशन जो है वो बढ़ रहा है, ग्रोथ नहीं है। तो आखिरकार अंत में ये जो कम्युनलिज्म है, पोलराइजेशन है, यही इनका एकमात्र मुद्दा रह गया है।
या
आपको लगता है कि 2019 के अगर चुनावों को ध्यान में रखा जाए तो भाजपा के पास और कोई मुद्दा ना होते हुए वो इस, इसी को और मुद्दा बनाएंगे अपना, और ऐसी घटनाएं बढ़ती ही जाएंगी, और अगर बढ़ रही हैं तो इसका जवाब क्या होगा?
देखिए, आर्थिक मोर्चे पर ये सरकार बुरी तरह विफल है, रोजगार के मोर्चे पर ये सरकार बुरी तरह विफल है और मुझे लगता है कि अपनी चौतरफा विफलताओं को छुपाने के लिए ये जितने चीज़ों को उपद्रव करना, उपद्रव को डिफेंड करना, बड़े-बड़े जो खुराफात हो रहे हैं देश में उस पर प्रधानमंत्री से लेकर टॉप के जो लोग हैं उनकी खामोशी, एक बार भी नहीं बोलते कि कुछ गलत हो रहा है। अभी कर्नाटक में इनके एक विधायक हैं और ये कोई ऑर्डिनरी विधायक नहीं है, वाजपेयी जी की सरकार में केंद्रीय राज्य मंत्री रह चुके हैं। उन्होंने एक बयान दिया कि साहब इस मैं अगर गृह मंत्री होता तो इस देश के जितने बुद्धिजीवी हैं सबका सफाया कर देता। अब सवाल यह है कि एक नेता जो केंद्र में मंत्री रह चुका वो ये बयान दे रहा है, लेकिन अभी तक श्रीमुख से कुछ भी नहीं निकला है, कोई बात नहीं निकली है। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यही है कि जो जिन इश्यूज पर यह सरकार बुरी तरह फंसी हुई है, जनता का जो सवाल है, अभी जैसे रफाल डील है, रफाल डील पर इतनी सारी चीज़ें सामने आ रही हैं धीरे धीरे। पहले तो नहीं, पहले लगता था केवल विमान की जो रकम है यानी कीमत जो है उसमें कोई गड़बड़ झाला है, लेकिन अब तो बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं कि कैसे भारत सरकार की एक कंपनी को चूना लगाकर एक प्राइवेट कंपनी को कितने बड़े प्रोजेक्ट दिए गए हैं, सिर्फ एक नहीं दो दो उसमें नत्थी हैं। तो मुझे लगता है कि कारपोरेट और संघ परिवार, कारपोरेट और BJP की जो एक का जो एक गठबंधन है इस सरकार को लाने में, सरकार को चलाने में और अगला चुनाव जीतने की कोशिश करने में, उससे लोगों का ध्यान हट जाए। लोग ये ना देखें कि ये सरकार वाकई कारपोरेट का कैसे खिलौना बनी हुई है। सबका साथ सबका विकास, क्या नौटंकी भरा नाटक नारा था, और उस नारे की असलियत क्या है, कितनी जबरदस्त ढंग से ये सरकार सिर्फ बड़े लोगों का साथ दे रही है, आम आदमी का नहीं। तो इन चीज़ों से मुझे लगता है ध्यान हटाने के लिए ये सारे के सारे खुराफात करा रहे हैं ताकि लोग इसमें बटे रहें, इसमें ध्यान उनका जाता रहे। ये इसका ये मतलब मैं नहीं कह रहा हूँ कि Mob Lynching को या इस तरह की खुराफातों को कोई गौर नहीं करना चाहिए, इनके काउंटर करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि बड़े जन आंदोलन ही इस तरह की हिंसा को, छिटपुट हिंसा को रोक सकते हैं। इस वक्त देश में जो क्षेत्रीय स्तर पर सक्रिय ताकतें हैं उनको चाहिए कि क्षेत्रीय स्तर पर अपने आंदोलनों का विस्तार करते हुए केंद्रीय स्तर पर इसको एक तरह से पेश करें कि भाई एक ये सार्थक अल्टरनेटिव हो सकता है अपने समाज और अपने देश को बचाने का।
शुक्रिया उर्मिलेश, इस हफ्ते के लिए बस इतना ही। अगले हफ्ते एक नए मुद्दे के साथ हम फिर आपके साथ जुड़ेंगे। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।